Hello everyone, welcome back to pharmacy classes. ये pharmaceutical organic chemistry 2 का एरोमेटिक्स amines का लेक्चर नंबर थ्री है और इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं aromatic amines के Basicity के बारे में। इसके पिछली वाली वीडियो में हमने डिस्कस किया था एरोमेटिक्स amines के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर के बारे में। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है, ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। हम amines के Basicity के बारे में स्टडी करें उससे पहले हम शॉर्ट introduction लेते हैं amines के बारे में, aromatic amines के बारे में। आप अपने डिस्प्ले पर देख पा रहे होंगे ये बेंजीन का स्ट्रक्चर है और इस बेंजीन के स्ट्रक्चर से इस हाइड्रोजन को जब हम रिप्लेस करते हैं एमिनो ग्रुप एन एच टू के द्वारा तो हमारा aromatic amine एनिलिन्स का फॉर्मेशन हो रहा है। और ये जो aromatic amine एनिलिन्स है, इस स्ट्रक्चर में आप देख पा रहे होंगे ये जो रिंग वाला पार्ट है, एरोमेटिक वाला पार्ट, ये बेंजीन पार्ट है एवं ये जो एमिनो ग्रुप है, ये इस एमिनो ग्रुप के पास ये जो नाइट्रोजन है, इस नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है और ये जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है इस नाइट्रोजन के पास, इसी के कारण ये जो कंपाउंड है ये बेसिक नेचर शो करता है। तो हम कह सकते हैं कि एनिलिन्स के स्ट्रक्चर में जो नाइट्रोजन है इसके पास जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, इस लोन पेयर इलेक्ट्रॉन के कारण ही हमारा एनिलिन बेसिक नेचर शो करता है। आइए अब हम एक रिएक्शन के थ्रू एनिलिन्स के Basicity को मेजर कर लेते हैं। हम किसी भी कंपाउंड के Basicity को मेजर कर सकते हैं रिएक्शन के द्वारा। अगर कोई भी कंपाउंड प्रोटॉन को एक्सेप्ट करता है तो वो कंपाउंड बेसिक है। आइए इसको हम एक रिएक्शन के थ्रू समझते हैं। आप अपने डिस्प्ले पर देख पा रहे होंगे ये एनिलिन है और जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस एनिलिन के पास जो नाइट्रोजन है इसके पास एक लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है और इस एनिलिन का जब हम प्रोटोनेशंस करा रहे हैं तो आप देख पा रहे हैं एनिलिनियम आयन का फॉर्मेशन हो रहा है। इस रिएक्शन में आप देख पा रहे होंगे जो हमारा प्रोटॉन है ये प्रोटॉन जाकर डायरेक्ट इस नाइट्रोजन से अटैच हो जा रहा है, क्योंकि नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है जिसकी मदद से ये हाइड्रोजन जाकर डायरेक्ट नाइट्रोजन से अटैच हो गया और हमारा एनिलिन एनिलिनियम आयन में फॉर्मेशन कर लिया। तो इसमें हम कह सकते हैं कि जो हमारा एनिलिन है ये प्रोटॉन को एक्सेप्ट किया, मतलब ये बेसिक नेचर शो कर रहा है। सिंपल हम कह सकते हैं कि इस रिएक्शन में जो हमारा एमिनो ग्रुप का नाइट्रोजन है, इस नाइट्रोजन के पास जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है वो अवेलेबल हो जाता है प्रोटोनेशन के लिए और हमारा एनिलिन एनिलिनियम आयन का फॉर्मेशन कर ले रहा है। आइए अब हम aliphatic amine एवं aromatic amines के बीच Basicity को कंपेयर करते हैं। आप अपने डिस्प्ले पर देख पा रहे होंगे ये aliphatic amines का स्ट्रक्चर है एवं जो सेकंड स्ट्रक्चर आप देख पा रहे होंगे ये aromatic amines है। इन दोनों ही स्ट्रक्चर में आप देख पा रहे होंगे हमारा एमिनो ग्रुप अटैच है। जो हमारा aliphatic amine है, इस aliphatic amine में जो हमारा नाइट्रोजन है, इस नाइट्रोजन के पास जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है ये लोन पेयर इलेक्ट्रॉन लोकलाइज है, इसका मूवमेंट नहीं हो रहा है। जबकि आप सेकंड aromatic amines के स्ट्रक्चर में देखेंगे तो इसमें जो एमिनो ग्रुप का नाइट्रोजन है, इस नाइट्रोजन का जो ये लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है ये लोकलाइज नहीं है, ये लोन पेयर इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज है क्योंकि ये रेजोनेंस में भाग ले रहा है। जबकि वहीं बात करें aliphatic amines का, तो इसमें जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है इस नाइट्रोजन का, ये रेजोनेंस में भाग नहीं ले रहा है। तो हम कह सकते हैं कि aliphatic amines का जो लोन पेयर का इलेक्ट्रॉन है ये लोकलाइज इलेक्ट्रॉन है और ये अवेलेबल रह सकता है हमारे प्रोटोनेशन रिएक्शंस के लिए। जबकि वहीं बात करें हम एरोमेटिक्स amines की, तो इसमें जो एमिनो ग्रुप का लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है ये लोकलाइज नहीं है, ये लोन पेयर इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज है और ये फुल्ली अवेलेबल नहीं रहेगा इस एमिनो ग्रुप के पास प्रोटोनेशन रिएक्शन करने के लिए। सिंपली कहा जाए तो जो हमारा aliphatic amine है, इस aliphatic amines का जब हम प्रोटोनेशंस कराएंगे तो ये जो प्रोटॉन है ये आकर डायरेक्ट हमारे नाइट्रोजन से अटैच हो जाएगा, क्योंकि नाइट्रोजन के पास जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है ये लोकलाइज है और उसको इस्तेमाल करते हुए वो हाइड्रोजन आकर इस नाइट्रोजन से डायरेक्ट अटैच हो जाएगा और हमारे प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करेगा। तो हम कह सकते हैं कि ये basicity को रिप्रेजेंट कर रहा है, क्योंकि जो कोई भी कंपाउंड अगर प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर रहा है तो वो बेसिक नेचर शो कर रहा है। जबकि वहीं बात करें हम एरोमेटिक्स amines का, तो ये भी प्रोटोनेशन तो करता है, लेकिन यहाँ पे जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है इस नाइट्रोजन का, ये लोन पेयर इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज है, ये पूरे रिंग में ट्रेवल करते रहता है। तो जब हम इसका प्रोटोनेशन कराने जाएंगे तो ये फुल्ली अवेलेबल यहाँ पे इलेक्ट्रॉन नहीं रहेगा, क्योंकि ये पूरे रिंग में ट्रेवल करेगा। आइए हम इसको एक डायग्राम की मदद से समझते हैं। आप अपने डिस्प्ले पर देख पा रहे होंगे जो एनिलिन्स के स्ट्रक्चर में नाइट्रोजन है, इसके पास जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, इस लोन पेयर इलेक्ट्रॉन को वो ये नाइट्रोजन बेंजीन रिंग में डोनेट करेगा रेजोनेंस के लिए। और आप देख पा रहे होंगे जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन को बेंजीन रिंग में डोनेट किया, ये इलेक्ट्रॉन रेजोनेंस में इन्वॉल्व हो गया एवं जो नाइट्रोजन है इस पर डेल्टा पॉजिटिव साइन डेवलप हो गया, क्योंकि अपने ये इलेक्ट्रॉन को बेंजीन रिंग में डोनेट किया इसलिए यहाँ इस पर डेल्टा पॉजिटिव साइन डेवलप हो गया। और हम कह सकते हैं कि रेजोनेंस हाइब्रिड में जो भी नाइट्रोजन होता है, इस नाइट्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी लेस हो जाती है, क्योंकि ये अपने इलेक्ट्रॉन को डोनेट किया होता है रेजोनेंस में, और इस नाइट्रोजन के पास खुद ही इलेक्ट्रॉन नहीं है तो ये कैसे प्रोटॉन को एक्सेप्ट करने की एबिलिटी शो करेगा। यही कारण है कि जो हमारा aliphatic amine एवं एरोमेटिक्स amines में जो हमारा aliphatic amine है वो मोर बेसिक नेचर शो करता है as compare to aromatic amine, क्योंकि जो aliphatic amine है उसके पास जो नाइट्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन है लोन पेयर, वो लोकलाइज है, वो रेजोनेंस में भाग नहीं लेते, इजीली वो प्रोटोनेशन के लिए अवेलेबल रहते हैं। जबकि वहीं बात करें हम एरोमेटिक्स amines में, तो इसमें जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है नाइट्रोजन का है, ये रेजोनेंस में भाग लेते हैं, ये फुल्ली अवेलेबल नहीं रहते हैं प्रोटोनेशन के लिए, इसीलिए aromatic amine less basic nature show करता है as compare to aliphatic amine.
आप अपने डिस्प्ले पर देख पा रहे होंगे ये एक aromatic amine एनिलिन्स है। अगर इस एनिलिन्स के स्ट्रक्चर में कोई ऐसा ग्रुप आकर अटैच हो जा रहा है जो कि इलेक्ट्रॉन को रिलीज कर रहा है, इलेक्ट्रॉन releasing group अगर आकर अटैच हो गया इस aromatic amine से, तो वो इस रिंग की या फिर इस कंपाउंड की Basicity को बढ़ाता है। जबकि वहीं बात करें कोई ऐसा ग्रुप जो कि इलेक्ट्रॉन withdrawing group की तरह एक्ट करता हो, अगर वो आकर अटैच हो गया इस एरोमेटिक एनिलिन्स के स्ट्रक्चर से, तो वो इसके Basicity को डिक्रीज करेगा। आइए हम इसको एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। आप अपने डिस्प्ले पर देख पा रहे होंगे ये इस एनिलिन्स के स्ट्रक्चर में एक मिथाइल ग्रुप आकर अटैच हो गया है इसके पारा पोजीशन पे, इसलिए इसे हम पारा टॉल्विडीन कहते हैं। और इस स्ट्रक्चर में आप देख पा रहे होंगे जो मिथाइल है ये इलेक्ट्रॉन releasing group की तरह एक्ट कर रहा है, मतलब ये अपने इलेक्ट्रॉन को बेंजीन रिंग में डोनेट कर रहा है प्लस आई इफेक्ट के थ्रू। मतलब इस इलेक्ट्रॉन अपने इलेक्ट्रॉन को बेंजीन रिंग में डोनेट किया, जिसके कारण इस रिंग में इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी इंक्रीज हो गई, जिसके कारण ये जो हमारा प्रोडक्ट है ये मोर बेसिक नेचर शो करेगा। लेकिन वहीं बात करें आप सेकेंड स्ट्रक्चर में आप देख पा रहे होंगे इस स्ट्रक्चर में जो हमारा एनिलिन के ऑर्थो पोजीशन पर आकर NO2 group attach हो गया है और ये जो NO2 group है ये इलेक्ट्रॉन withdrawing group की तरह एक्ट करेगा, मतलब ये बेंजीन से इलेक्ट्रॉन को रिलीज करेगा, अपने तरफ खींच लेगा, जिसके कारण इस बेंजीन रिंग में इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी डिक्रीज हो जाएगी, जिसके कारण ये compound less basic nature show करेगा, मतलब इसकी Basicity को डिक्रीज किया। तो हम कह सकते हैं कि कोई भी ऐसा कंपाउंड जो बेंजीन रिंग में या फिर एनिलिन्स के स्ट्रक्चर में अपने इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा, इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को इंक्रीज करेगा, वो Basicity को इंक्रीज करेगा। और कोई भी कंपाउंड या कोई भी ग्रुप अगर आकर अटैच हो रहा है एनिलिन्स के स्ट्रक्चर से और उससे इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल करने लगेगा तो उसके Basicity को वो डिक्रीज करेगा। आप अपने डिस्प्ले पे इस स्ट्रक्चर को देख पा रहे होंगे, ये एनिलिन्स का स्ट्रक्चर है और एनिलिन्स के स्ट्रक्चर में सिर्फ एक एरोमेटिक रिंग अटैच होता है। जबकि वहीं आप सेकेंड डायग्राम देख पा रहे होंगे, सेकेंड डायग्राम जो है वो diphenyl amine का है और इस diphenyl amines में आप देख पा रहे होंगे दो एरोमेटिक रिंग अटैच है। और ये आप देख पा रहे होंगे जो हमारा एनिलिन्स है एवं जो डाइफिनाइल्स एमीन्स है, आइए इसके बीच में हम Basicity को कंपेयर करते हैं। जो हमारा फर्स्ट स्ट्रक्चर एनिलिन्स है ये मोर बेसिक होता है as compare to diphenyls amines. इसका जो बेसिक कारण यह है कि जो हमारा एनिलिन्स है इसमें सिर्फ एक एरोमेटिक रिंग अटैच होने के कारण ये जो नाइट्रोजन के लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है सिर्फ एक ही रिंग में इसका डीलोकलाइजेशन होगा और वो एक ही रिंग में रेजोनेंस में भाग लेंगे। जबकि वहीं बात करें हम सेकेंड स्ट्रक्चर की, तो जो सेकेंड स्ट्रक्चर है वो diphenyl amines का है और इसमें दो एरोमेटिक रिंग अटैच है और इस दोनों ही एरोमेटिक रिंग्स में ये जो नाइट्रोजन का लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है वो डीलोकलाइज होगा, मतलब इस नाइट्रोजन का जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है वो दोनों ही रिंग में उसका डीलोकलाइजेशन होगा, मतलब वो लेस अवेलेबल रहेगा प्रोटोनेशंस के लिए। तो हम कह सकते हैं कि जो एनिलिन्स है वो मोर बेसिक है as compare to diphenyls amines.